सब्तरीकु हनमान नगर कंकालीनी नगर पालीका उड़ा नमर 12 मुख्या टोलका 150 परिवार मुख्या समुदाई सब्तकुसी नदेमे आस्त्री छन। पुर्ख्योली रुपमा माचा मारे रई उनिहरू आफना परिवार को गुजारा चलाऊंदे आय पनी एती बिला बंदा बंदी का कारण डुंगा किनार में थन किये कुछा। कोरोना भाइरस को संक्रमण नियंत्रन तथा रोक्थाम का निम्ती इस्तानिय प्रशासन ले डुंगा मा तालचा लगाए पची मुख्या परिवार लाए हात्मुख जोरना समस्या परेको हो। परिवार को गुजारा चलावनी एक मात्र बिकल पर रहे को डुंगा पनी नदी किनार में थनकिदा वगभगई बसनुपर ने बाध्यता खेब दई आयको उनिहर को दुखे सो छा। इस्तानिय सरकार ले पनी केही परिवार लाए मात्र रहात उपलब द गरायकाले आफ़को दैनी के गस्टकर बने को उनिहरों बताऊंछन। मुखिया समुदायले रहात को ब्यबस्ता मिलाई दिनु परने वा नत्र डुंगा संचालन गरना दिनु परने माग गरे काछन। लॉक्डाउन का कारण अईले सप्तरी को हनुमान नगर कंकानली नगर पाली का माजुन डुंगा चलायर माथाको ब्यबसाय गर्दयाय का मलाहा परिवार को जन जिबन अत्यंती कस्टकर बन्न पुगेको छ। लॉक्डाउन ले वहां रुको डुंगा चलन नसक्दाव वहां रुको जन जिबन कस्टकर भईशके कोले एस्तर्फ सम्मंदित निकाईले ध्यान दिनु अति आवसेक छ। जन ता टेलिवीजन का लागी पिद्यानन द्राम सप्तरी